चुनाव से पहले jyoti mirdha ने कांग्रेस और RLP यानी राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी को बड़ा झटका दिया है। कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल होने के बाद jyoti mirdha लगातार नागौर जिले में कांग्रेस और RLP कार्यकर्ताओं को बीजेपी में शामिल करा रही हैं। मंगलवार को jyoti mirdha ने नागौर जिले के जायल विधानसभा क्षेत्र के दौरे पर रही, जहां जायल नागौर विधानसभा क्षेत्र के लोगों ने jyoti mirdha का समर्थन किया। इस दौरान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के पूर्व सदस्य तेजाराम ढेढू के आवास पर RLP और कांग्रेस के लगभग 300 कार्यकर्ताओं ने बीजेपी का दामन थामा। पूर्व सांसद और नागौर से बीजेपी प्रत्याशी jyoti mirdha और जायल से प्रत्याशी मंजू बागमार समेत बीजेपी के कई नेताओं ने उन सभी लोगों का दुपट्टा पहनाकर स्वागत किया जिन्होंने पार्टी ज्वाइन की है। jyoti mirdha ने कहा कि जायल और नागौर विधानसभा क्षेत्र के कई कांग्रेस और RLP के कार्यकर्ताओं ने बीजेपी ज्वाइन की है और आगे भी ये सिलसिला जारी रहेगा।
ज्वाइन करी थी तब से लोगों में बहुत उत्साह था, बहुत से लोग पहले फ़ोन कर रहे थे। उसके बाद में जब यात्रा आई यहाँ पे तो यात्रा में जायल के अंदर हम आए थे और सभी लोगों ने बहुत अच्छे से यात्रा का स्वागत किया था। उस दिन भी लोगों के मन में उत्साह था कि भाई हम वापस से एक बार भारतीय जनता पार्टी के हाथ मजबूत करना चाहते हैं, पार्टी ज्वाइन करना चाहते हैं। उसके बाद जब कैंडिडेचर डिसाइड हुआ, मंजू जी बागमार का यहाँ से टिकट अनाउंस हुआ, नागौर से मेरा टिकट अनाउंस हुआ और उसके बाद जो यहाँ से जायल से हमारे बड़े बुजुर्ग हैं और जो टीम के मेंबर रहे हैं और तो उन्होंने तेजाराम जी धेडू जी के सानिध्य में सबने इच्छा जाहिर करी कि हम भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करना चाहते हैं।
jyoti mirdha ने आगे कहा कि इस बार जनता का बीजेपी की तरफ पूरा मानस बना हुआ है और नागौर की जनता कांग्रेस और RLP से पूरी तरह से पक चुकी है। इस बार नागौर, डीडवाना, कुचामन जिले की सभी 10 विधानसभा सीटों पर भाजपा का कब्जा रहेगा और राजस्थान में भाजपा की सरकार बनेगी।
मोहन जी का टिकट कटा नहीं है, मोहन जी हमारे बहुत ही सीनियर हैं और आप लोगों को ये जानकर के बड़ा आश्चर्य होगा कि हम प्लास्टिक की कुर्सी नहीं छोड़ते। और मोहन जी ने आज से 1.5 साल पहले अपनी मंशा जाहिर कर दी थी संगठन में और पार्टी में कि भाई आने वाले चुनाव में मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता। तो उसी के चलते मोहन जी ने पूरा सहयोग दिया है और हर जगह जहाँ पे हम जाते हैं अपनी उम्र के अलावा भी जब देखें तो आज कल हम मुंडवा में जब जनसंपर्क कर रहे थे तो पूरे मुंडवा में हम पैदल चले और मोहन जी हमारे साथ चल रहे थे। तो ऐसी कोई बात नहीं है कि मोहन जी टिकट मांग रहे थे और उनकी टिकट कट के और मुझे मिली है। और ये बात आप मोहन जी पहले भी बता चुके हैं, जब कार्यकर्ताओं की मीटिंग हुई थी जिस दिन हम लोगों ने नागौर में एंट्री करी थी टिकट मिलने के बाद में, उन्होंने खुले मंच से ये चीज़ बोली थी। और मुझे पहले भी भारतीय जनता पार्टी के जो सीनियर पदाधिकारी और नेता हैं उन्होंने बता दिया था कि मोहन जी की इच्छा नहीं है इस बार चुनाव। जो माहौल है वो आप भी मानेंगे कि वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में है और हमारी ज़्यादा से ज़्यादा जो सीटें हैं वो भारतीय जनता पार्टी की।
प्रदेश में किसकी सरकार बनेगी ये तो 3 दिसंबर को पता लग जाएगा, लेकिन jyoti mirdha ने धीरे धीरे कांग्रेस कार्यकर्ताओं को अपनी तरफ लाना शुरू कर दिया है, जिसका सीधा असर चुनाव पर पड़ने वाला है।